हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एनीमे की इस दुनिया में तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि स्वीट किंग्डम पर सो से भी जादा डिमोनोइट्स ने अटेक कर दिया होता है और ये देखकर स्वीट किंग्डम का कमांडर उन्हें अर्ल शीट किंग्डम से मदद बुलाने के लिए खहता है पर उसे लग रहा था कि इतनी दूर से मदद आते आते तो कई दिन लग जाएंगे उतने में तो उनकी सिटी बचेगी नहीं बचाने के लिए तो इस तरफ शीन और उसके दोस्त उड़ते उड़ते स्वीट किंग्डम की तो एसे ही होगा ना फिर जब वो लोग स्वीट किंग्डम में पहुंचने ही वाले होते हैं कि तभी शीन सबको उनका काम बताता है वो सिसीली से कहता है कि तुम लड़ाई में घायल लोगों की मदद करने पर ध्यान देना उन्हें ठीक करने की कोशिश करना अपने एक माँ और बेटी को खत्म करने के लिए उनके पीछे भाग रहे थे और फिर वो उन पर हमला करने वाला था कि शीन वहां आकर उसके गाल पर जन्नाटेदार लात मारता है और वो डिमनोईट जुमका गीरा रे बरेली के बाजार में जुमके की तरह दूर जाकर गिरता है ये देखकर दूसरा डिमनोईट शीन से कहता है कि ये तुमने क्या किया क्या तुम्हें पता भी है कि तुम किसका सामना कर रहे हो तुमारे जैसा एक मामूली इंसान हम डिमनोईट को कभी नहीं हरा सकता जिसे सुनकर शीन बिना टाइम वेस्ट की अपने मेजिक से उस पर आटेक करके उसकी पक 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 को बंद कर देता है मेरा मतलब है कि वह आगे कुछ बोलने के लिए जिन्दा ही नहीं बसता बेचारे को खुद नहीं पता था कि वह किसका सामना कर रहा था अब उपर जाकर सोचना कि शीन कौन था तो दूसरी तरफ ओगस्ट स्वीट किंग्डम के सभी लोगों के सामने ये एलान करता है कि हम अर्ल शीट किंग्डम से मदद के लिए आये है और हमारे पास डीमनोइट्स को हरा पाने की ताकत हैHAN हमारे साथ डीमätalar को पहले भी हराने वाला2 घर व्लफोर्ड है इसलिए पर पार आप पत्स और लीन एक डिमनोइट का सामना करते हैं जहां वो डिमनोइट एलीस और लीन को छोटी बच्चियां बुला कर उनका मजाक उड़ाने लगती हैं यह सुनकर तो एलीस को बहुत जादा गुस्सा आता है जिससे उसका मेजिक आउट ओफ कंट्रोल जाने ही वाला था कि लीन उस की बात समझ जाती हैं और शांत हो जाती हैं और जब वो पीछे मुड कर देखती हैं तो वो डिमनोइट ओल्रेडी लीन के मेजिक से मर चुका था फिर वो देखते हैं कि एक और डिमनोइट एक स्वीट किंग्डम के सोलजर को बुरी तरह से प्रतार ना दे रहा था और इस लिए वो उस डिमनोइट को अपने मेजिक से जला कर राक कर देती हैं तो वहीं दूसरी तरफ थोर और जूलियस भी डिमनोइट से लड़ रहे होते हैं और इस दोरान थोर उन में से एक को पूरी तरह से खत्म ना करके उसे सवाल करने लगता है कि क्या तुम यह सब स्ट्र ना काम कैसे कर सकते हो जिसके जवाब में वो डिमनोइट कहता है कि जब हम इनसान थे तब नोबल्स ने हमसे हमारा सब कुछ छीन लिया और हम बस उनसे नफरत करने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते थे लेकिन जब हम डिमनोइट बने तो हमें रोकने वाला कोई नहीं था और अब हम उनसे भी नफरत करते हैं जो शान्ती भरे देश में शान्ती से रहते हैं ये सुनने के बाद जूलियस कहता है कि इसका मतलब ये नहीं कि तुम मासुम लोगों को हर्ट करो मैं इसकी सजा तुम्हें जरूर दूँगा इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ डिमनोइट्स होस्पिटल पर अटेक करने वाले थे लेकिन इस जगह को मार्क और ओलिविया गार्ड कर रहे थे पहले तो डिमनोइट्स को देखकर मार्क थोड़ा घबरा जाता है क्योंकि उसने पहली बार किसी डिमनोइट्स का सामना किया था और उसकी इस घबराड को देखकर डिमनोइट्स पर वार भी कर देता है लेकिन ओलिविया उसे बचा लेती हैं और इससे फिर मार्क को हिम्मत मिलती है और फिर वो दोनों मिलकर उन डीमनोट्स को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देते हैं दूसरी तरफ हम शीन को भी देखते हैं वो तो दे चोका, दे छक्का, ए हो जाए हो जाए धूम धड़कका वो तो अकेले ही काफी सारे डीमन्स का बड़े आराम से चक्के छुडा रहा था और लोरेंस ये सब पीछे से देख रहा होता है उसे यकिन नहीं हो रहा था कि एक इनसान इतना पावरफुल केसे हो सकता है जो अकेले ही इतने सारे डीमनोट्स को खत्म कर सकता हो आगे लोरेंस शीन की कमजोरी ढूनने की कोशिश करता है मगर उसे ये एहसास होता है कि शायद शीन की तो कोई कमजोरी है ही नहीं तो दूसरी तरफ ओगस्ट और मारिया के सामने वो ही डीमनोट आता है जो पिछले एपिसोड में स्ट्रोंग के साथ जित कर रहा था वो ओगस्ट से कहता है कि तुम्हारा कॉन्फिडेंस मेरे सामने काम नहीं करेगा क्योंकि मैं तुम्हें आज यहीं पर खत्म करने वाला हूँ और एक बार मैंने लीडर को हरा दिया तो बाकी सब दूम दबा कर भाग जाएंगे जिस पर ओगस्ट कहता है ओहो अच्छा बच्चा तो तुम्हारा ये प्लान है मगर तुम्हारी बदकिसमदी शायद तुम्हें पता नहीं है कि हमारी टीम अल्टिमेट मैजिशन का लीडर मैं नहीं हूँ तो वहीं बातो बातों में ओगस्ट कहता है कि तुम्हारी बातों से लग रहा है कि तुम डीमनोट की लीडर हो सकते हो तो सेम बात तुम पर भी लागू पड़ती है अगर मैं तुम्हें खत्म कर दू तो सारे डीमनोट भाग खड़े होंगे क्यों सही कहा ना जिसके बाद उन दोनों की लड़ाई होती है रुको रुको मेजिक वाली लड़ाई नहीं बलकि बातो वाली लड़ाई ये दोनों एक दूसरे को प्यार से धमकी देते हैं कि वो उसका सर धर से अलग कर देंगे और ये सिलसेला काफी टाइम तक चलता है चपड़ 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 करते ही रहते हैं और फिर फाइनली उनकी रियल फाइट शुरू होती है जहां सबसे पहले मारिया उस पर अपने मेजिक से अटेक करती है लेकिन वो डिमनोड उससे बच जाता है और वो भाग कर मारिया को एक जोड़दार पंच मारता है लेकिन शीन के दिये हुए डिफेंस आर्मर की वज़े से उस पंच का उस पर कोई असर नहीं होता है तब ही वो मारिया का हाथ पकड़ कर उसे दूर फेक देता है और उसे मारिया को चोटी सी चोट भी आ जाती है पर उसके आर्मर पर हीलिंग मेजिक होने की वज़े से उसकी चोट तुरंत ठीक भी हो जाती है आगे मारिया उस पर काफी सारे फायर अटेक करने लगती है लेकिन इसका उस पर कोई भी असर नहीं होता है क्योंकि उसके पास एक magic gear होता है जो उसने Sweden Kingdom के एक magician से चीना होता है और हमें पता चलता है कि वो magic gear वो ही होता है जो Sheen ने Sweet Kingdom को दिया था और ये देखकर कि उसको कुछ होई नहीं रहे तो August और मारिया अलग-अलग direction से लगातार magic से attack करने लगते हैं और फिर लगातार attack करने की वज़े से वो barrier तूट जाता है और फिर मोके का फायदा उठाते हुए August उस पर पीछे से attack करके उसे खत्म कर देता है जिसके बाद अगले सीन में हम देखते है कि Sweet Kingdom के Royal Palace में Grand Power Granny भी होते हैं लेकिन उन्हें लड़ने की कोई जरूत नहीं पड़ती अब ये सब देखकर तो Lawrence के होश पूरी तरीके से भूलड हो गए थे क्योंकि उसने सोचा ही नहीं था कि Sheen के साथ साथ उसकी बाकी टीम मेंबर्स भी इतने स्ट्रोंग निकलेंगे और इसलिए फिर वो ब्रोडकास्ट के जरिये सभी डिमनोइट को वापस दाने के लिए कहता है जिसे ZEST जो बाहर खड़ा था वो सुन लेता है और अब ये सब देखकर वो भी हैरान था और इसलिए फिर वो उसकी साथी जिसका नाम Beauty था वो उसको मदद करने के लिए बुल दिया था और उसे इस रूप में देखकर तो किंग्डम के गार्ट की भी फटकर चार हो जाती है आगे ब्यूटी जो बिल्कुल भी ब्यूटी नहीं है वो कहती है आओ इंसानों दिखाओ तुम में कितनी पावर है जिसके बाद वो अपनी पावर का यूज करके किंग्डम में तबाई मचा देती हैं और ये सब दूर से स्ट्रोंग भी देख रहा होता है वो कहता है ब्यूटी तुम्हें जेस्ट की बात मानकर किंग्डम में जाने की जरूत नहीं थी एक बार मुझसे बात करके तो देखती अब आगे क्या डेंजरस होने वाला है ये तो हमें नहीं पर खत्म होता है